सब्सक्राइबर ने मुझे एक लाग तर्का PC बीड करवाना है तो मुझे कौन कौन सर्क कॉंपोनेंट लेना चाहिए तो उनके लिए विडियो आ चुका है तो यह विडियो वह देख सकते हैं आप लोग भी देखें आप लोग भी पता चलना चाहिए कि बाकि विडियो को सब्सक्राइब करके लिए ताकि आपको टाइंट वीडियो मिल जाए तो चलिए फटापड़ी वीडियो को स्टार्ट करते हैं जिसे आप आपको ऐसी हिंट देने वाला हूँ तो इसे आप भर्स में कभी PC बिल्कने जा रहा है तो उससे आपको बहुत जादा मदद मिलने वाली तो जली बीटी को स्टार्ट करते हैं तो इच्छा नहीं फटलःब यहां पर आपको दिखाते हैं कि हमने कौन सा प्रोसेसर लिया जोस्तों हमने आपके लिया कि इंटेल की तरफ चाहिने वाला आई 512-400 एफ उसी के देखते हुए हमने यहां पर काफी अच्छी गेमिंग और एडिटिंग आपको जो भी करने हैं सब यहां पर आराम से कर पाएं उसको देखते हुए हमने यहां पर आई 512-400 लिया है एफ लिया है बाकिस्तों यह प्रोसे हाननन लाते फार दीक की लांते अपर तरह कि पॉन पर हैं लगा सकते हैं तो समझा से नहीं द gap ने मोगता है आपको चुम तो प्रोसे आयूंट की लड़ान यांप सहलए हैना आपको को यहां जहूरत पढ़ती है यह स्लाइन जैके आह some闍ट दोनों तरह की राम लगा सकते हैं दोस्तों यहां पर आपको PCI 4.0 और PCI 5.0 का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है बाकि उसकों यहां पर और भी चीज़ें लगवक्त सेम ही है और कुछ इसमें खास देखने को नहीं मिलता है जिसमें आपको कोई भी ग्राफिक कार देखने को नहीं मिलता है इसके लिए दोस्तों आपको डेरिकेट ग्राफिक कार लगाने की जवुद पड़ेगी तो इसके बाद हम चलते हैं मदरबोर्ट के तरफ तो मदरबोर्ट में हमने लिया है गिगापाइक के तरफ से आपना ब इस पीसी बेल में इस मदरबोर्ट को लिया है तो यह थोड़ा सा लंगी होने वाली को दूस्तों यहां पर मैं आपको एक्स्प्लेंट करके बताना माला हूँ कि यह बिसी जो आप एक लाक में बिल कर रहे हैं इसमें आप कौन-कौन से कॉम्पेंट के साथ जा सकते हैं इस लेगा और या स्वी 3.2 Gen 2 का सपोट आपको में जाएगा सब्सक्राइब और आपर यह थे क्वेज़ जाते हैं जो चाहिए होता है बक्ने उसको यही आप यहां पर देख सकते हैं आपने बजल के एकोडी तो यहां पर तो हमने यहां पर ठंदा करने लिया उसके साथ इस्टॉक कॉलर आता है लेकिन अगर आप काम करने जा रहे हैं तो वह इस्टॉक कॉलर आप अच्छे से काम नहीं करता है इसकार से हमने यहां पर एक सीप्यू कॉलर अलगसे लिया यहां पर आप देखते हैं इसके लिए तो आप इसको भी वाइक कर सकते हैं बाकिसमा इस जो PC हमने RAM लगा रहे कि SPG की तरस्ते वाली DDR4, D50 RGB, 16GB RAM हमने लगा रहे कि जो की डूलिष्टिक लगाई 880GB की ताकि हमें कोई परफार्मस में दिक्कत ना हो पाए बाकिसमा अगर आपको अपना PC लंबा बील करें काफी बजट में PC बिल करें इसमें लगभग 16GB कम से कम RAM आप तो लगाएंगी दूस्तों इसमें आप लगा सकते हैं लेकिन यहां पर हमने डूलिष्टिक लगाई यह को तुस्तों हमारा बजट के काउडिंग यहां पर आपको डूल चैनल का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा और आपको स्पीड आपको करफी अच्छी देखने को मिलीगी तो यह रेम आपको पांचीर जाना चाहते हैं तो भी आप इसके साथ जा सकते हैं यहां पर हमने SSD में जोस्तों हमने लगाई है वेस्टेंड डिश्टेल SN850 500 GB के हमने यहां पर यहां पर आपको निकाल के देने वाली तो इसके लिए तो हमने यहां पर SSD M.2 काफी अच्छी वाली लगाई है दोस्तों SN8 में आपको रीड और राइड स्पीड 7000 Mbps से लेकर 400 Mbps की स्पीड आपको देखने मिलेगी अगरसों आप गेमिंग करना चाहते एडिकिंग करना चाहते तो सब कुल बिश्कूल फॉस्त आपको देखने को मिलेगा इस SSD के साथ बगस्तों आप अपने बजट के और और भी जो 80 plus gold certified है जैसा कि आप समझ सकते हैं काफी अच्छी पॉर्ण सप्लाई आपको देखने मिले वारी रीव की तरफ से काफी अच्छी है बड़ दुस्तों अगर आप चाहें किसी और कंपनी के साथ जाना चाहते तो आप यहां पर देख सेकते हैं cooler master की आपको यहां पर हमने प्रोंज या पर गोल्ड ऐसी कुछ भी हो आप ले सकते हैं दोस्तों यहां पर आप सारे 700 की प्रोंड की लगाई है क्यों कि अगर आप ग्राफिक कार्ड यूज करते हैं आप अपने बजट के कोड़ी आप कोई भी ग्राफिक कार्ड यूज करेंगे तो उस हिसाथ पर करें दिन्दा सोके आप चला सकते हैं अपना फीजी करेंड़ आपको प्राफिक की पीछे में भी आपको एक फैन लगाने का उप्सन देखके मिल जाता है उपर में डूब लगा सकते हैं अगर आप चाहें तो इसे मेरा भी यह कैमिनेट है यह वाला आप देख सकते हैं यह भी काफी अच्छा इसको भी आप बिल्कुल बाई कर सकते हैं कामी लोग मुझे कमें है मैट्रेक्स पच्पन वी थ्री तो आप इसको भी बिल्कुल इजली बाई कर सकते हैं तो आप अपने बजट करोड़ी जहां सचाहें उसको देख सकते हैं बाकिस्तों यहां पर पीछे फैन की जगह खाली रहती है उसको लगाने के लिए यहां पर हमने एंट स्पोर की त अच्छा लगते हैं यहां पर बीना अच्छा लगता है आप कॉमेंट में जरू बताना दूस्तों इस पीची को जो में विल्ड के यह फुल अर्जीव को देखते लिए हमने जो बिल्ड के अगर आप गेमिंग करते हैं या फी लुप को दिखाना चाहते हैं तो इसको दोस्तों हमने इस बिल्ड में इस ग्राफिक कार को लिए यह काफी अच्छा दिया इसमें आपको आरजीवी लाइटिंग मिल जाती इनो 3D की तो इसको भी आप बिल्कूल इसली बाइक कर सकते हैं बाकी आप चाहें तो आप किसी और भी ग्राफिक कार के साथ जा सकते हैं और सब्सक्राइब करना मत भूलिए कि आपको कुछ सुझा जाना चाहते हैं कुछ को सब्सक्राइबर में मिल जाता है मदरबोर 12.400 में रेम 5800 में एससजी आपकी 78100 रुपे कहो गई एया आई आउयो आपको 4700 रुपे कहो गया पॉंस सप्लाइए आपकी 6300 रुपे कहो गई आपकी 600 के लेते हैं तो हो गया कैबनेट आपका 6800 रुपे तो हो गया चाहांशट सो के अंदर में आप कोई भी तो पैसे भी बचा सकते हैं उसमुलिए कर आपको ले सकते हैं तो हमारा बजट टोटल रुपीज के यहां पर हमारा बजट बन जाता है तो यहां पर 700 रुपे थोड़ा सजाता हो गए लेकिन अगर आप कहीं से बनाएंगी तो इतना तो हर कोई छोड़ी देगा लगए तो लाज्ट में आगया कि आपको मैं वह टीप बता दू कि जिसे आपको PC में कोई भी दिक्तत ना हो और आपको इसली बहुत ही एच्छे PC बिल्ड करता है तो आप कोई भी कॉंपेटन ले चाहे ऑन-लाइन ले चाहे ऑफ-लाइन ले दोस्तों आप जरूर ट्राइब करें कि आप आपको यह जो की समान है आपको बिल्कुल इसली मिल रहा है सस्ते में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है ऑफ-लाइन एक बार जरू ट्राइब करें बाकि दूसरी बात है अगर आपको अपना PC बेड़ करने जा रहे हैं ऑन-लाइन में बहुत सारी वेफ-साइट्स हैं फेक भी ह सायट्स होती उन-स पर भी Check-Out करना ना भुलें आप कोई भी आख्री ले रहे हैं तो था मघ्र ते कोई भी समय जेखर करें और हर जगह से कोई भी समय यह जगह से नहीं ले अलग लगग जगहां से लें ताकि आप वहां से बिल्कुल आराम से ले पाएं शस्ते में अगर आप Elevator or Clipcar से भाई कर रहे हैं तो आप जब सेल चलती है उस समय ताकि आपको और वी सबस्ती समान देखने को मिल जाये जो ने आपको पासद रहा है तो इस पर मैंने का आफिसरी रिसरच करेज़ करीए जो मनी आपको सुरू में बता दिया तो आप अगर लाइन करेंगे तो मुझे मुझे प्रिस्टि मिलेगा बातिस वाइसे वीडियों देखना चाहिए तो आप चानल को सब्सक्राइब करके ब अड़लामे कि आपनौ नहां एका टुरूब चुटा में मिया एका टूरी जाद मुटान।